दोस्तो स्वागत है आप सभी का हमारी चैनल डे टू डे अपडेट में दोस्तो पिछली वीडियो में हमने कम्प्यूटर सॉप्टेर का थेरी पार्ट देखा था और इस वीडियो में सेम चैप्टेर का MCQ कोश्चन लगाएंगे टोटल हमने 40 MCQ कोश्चन यहां पर लिया है और सभी के सभी MCQ है इंपोर्टेंट है तो आप जरूर वीडियो के अंतक बने रहेगा और हम यह कहेंगे आप से कि अगर आप वीडियो देख रहे हैं MCQ वाला तो इससे पहले आप थेवरी का वीडियो देख लीजे तो आपको अच्छे से सभी कोश्चन समझ में आएंगे ओके सबसे पहला यहां पर कोश्चन है कि वाट इस सौप्टेर क्या है सभी क्या है तो सभी जिए प्रोग्रामों का संग्रह है कोश्चन नमर दो है कि निलिक्षित में से कौन सा सभी का परकार है तो यहाँ पे सिस्टम सभी और अपलिकेशन सभी दोनों जहें सभी के परकार है इसके related जो है हमने पढ़ाया थेरियो वाले वीडियो में इसका correct answer C होगा A और B दोनो Next question है कि system software का उदाहरन क्या है तो system software का जो example है वो यहाँ पे हो जाएगा Windows OS जो operating system आते हैं वो system software के example से परड़ जाएगा जो वीडियो है उसमें बताया है हमने कौन सा software computer hardware का प्रबंधन करता है तो जो system software है वो computer hardware का प्रबंधन करता है management देखता है अगला question है यहाँ पे कि application software का कौन सा है इसमें से example है application software यहाँ पे मनने apps का पूछ रहे है application software का example हो जाएगा MS Office यहाँ पे जो Linux है और जो यहाँ पे BIOS है यह एक तरह का operating system है यहाँ पे anti-virus यह utility software के अंदर आता है यहाँ पे correct answer हो जागा MS Office option number C next question है कि इन में से कौन सा operating system है तो यहाँ पे जो Windows है वो operating system है बाकि सब भी जो है application software का example है option C correct answer होगा next question है कि operating system अपने graphical user interface के लिए जाना जाता है कौन सा operating system है जो अपने GUI के लिए जाना जाता है graphical user interface के लिए इसका correct answer होगा option number C होगा Windows जो है इसमें बहुत ही अच्छे GUI होते है इसके बारे में हमने बताया है कि graphical user interface क्या होता है थेorio वाला वीडियो आप चेक आउट कर सकते है operating system का मुखे कार ज क्या है एट्थ question है जो operating system है उसका मुखे कार है hardware संसाधनों का प्रबंधन करना management देखना है hardware का next question है कि इन में से कौन सा utility software है utility software यहाँ पर हमने आपको बताया antivirus है utility software का example है next है कि GUI का full form क्या होता है stands for क्या होता है graphical user interface इसका stands for होता है next है कि वेब विकास के लिए कौन सी programming भासा का यूज किया जाता है तो वेब के development sorry वेब development के लिए यानि वेब साइट वगरा बनाने के लिए कौन सा भासा यूज किया जाता है तो यह होता है HTML यहाँ पे HTML है इसका जो full form होता है आप याद कर लिजेगा hyper text markup language होता है HTML का यह पुछता है डारेक्ली पुछ लेता है examination में hyper text markup language next है यहाँ पे retail software क्या है तो वैसे software जो आम जानता है यानि जो general public है उसको बेचा जाता है वो retail software कहलाता है OEM software मतलब OEM पहले समझ लेजिए इसके बारे में हमने बताया उस वीडियों फिर भी बताया देते हैं इसका मतलब होता है original equipment equipment और manufacturer होता है original equipment manufacturer इसका जो है इसका इस टेंस फोर होता है और यह क्या करता है मूल उपकरन दिरमाता द्वारा परदान कियागा software होता है जो भी आप mobile या फिर laptop लेते हैं जो पहले से software प्री इंस्टॉल लाते है mobile या laptop ने उसी को बोला जाता है OEM software मूल उपकरन दिरमाता द्वारा परदान कियागा software होते हैं इसके बारे में पढ़ा आया था आमने वीडियो में addware क्या है तो देखे addware बिग्यापन पर दर्सित करने वाला जो software होते हैं वो कहलाते है addware add मतलब होता है यह बिग्यापन उससे रिलेटर है okay spyware क्या कहलाते हैं ऐसे application जो users के गतिवीधी पर जासुसी करते हैं उसे spyware software करते हैं यह आप उप्यूद करता गतिवीधी पर जासुसी करने वाले software spyware कहलाते हैं कौन सा software use करने और साजा करने के लिए मुफ्त है तो freeware जो free में use करने के लिए अब लेवल है वो होगया freeware next question है कि कौन सा software शुरू में मुफ्त होता है लेकिन अतरीत सुवधाओं के लिए भुक्तान के हो सकता होती है तो वो कहलाते हैं आपको shareware पहले तो आपको share कर दिया जाता है कि आप फिर इमें use कर दिया जैसे हैं आप उसको use to हो जाते हैं उसको use करने का आदी हो जाते है या फिर आपको लग जाता है लग जाता है आपको कि आपके काम का है तो उसमें जो है अलग-अलग यहाँ पे paid जो है कर दिया जाता है उसको अलग-अलग type से बाद में उसको आपको पैसा देना पड़ता है उसके लिए तो वो होते हैं shareware next है यहाँ पे कि इन में से कौन सी programming भसा नहीं है तो यहाँ पे देखे जो MS Excel है यह spread sheet application software है spread sheet application software का example है MS Excel इसलिए correct answer C होगा और यहाँ पे जो python हो गया, java हो गया और C++ है यह programming languages है इसमें से कौन सा software text दस्तावेज बनाने और संपादित करने में मदद करता है तो आपको पता होगा, जो MS Word है Microsoft Word, वो software text और documents बनाने में काम आता है, next है यहाँ पे utility software के मुख्य कार्ज क्या है तो यह system का रख रखाओ करता है, system का maintenance दखता है utility software, जैसे कि आपका antivirus software हो गया यह सब आते हैं, इसमें example में question number 21 है कि internet browsing के लिए कौन सा software उप्योग किया जाता है तो web browser, अलग-अलग type browser का example हमने बताया है जैसे कि chrome हो गया chrome हो गया mozilla firefax हो गया mozilla firefax browser आता है, अलग-अलग example हमने बताया है, Microsoft का यह जाता है तो आप देख लिजएगा वीडियो, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा इसका answer हो जाएगा, web browser next है question number 22 कि Adobe Photoshop किस परकार का software है यह एक परकार का application software है Adobe Photoshop next है यह आपके कि कौन सी programming language अपनी सरालता और readability यानि पठीनियाता के लिए जानी जाती है इसका correct answer C होगा Python जो language है थोड़ा simple बनाया गया है जो पहले के languages थे उसके comparison में बहुत simple है पलस में आप अच्छे से इसको read कर सकते हैं पढ़ सकते हैं तो Python हो जाएगा correct answer इससे पहले हमने एक और language आपको बताया है HTML यह जो है web designing में यूज होता है HTML और Python यह question इससे related है Python होगा answer नेक्स है कि कौन सा software hardware निर्माता दोरा परदान किया जाता है और अक्सर पूर वास्ता यानिन प्री इंस्टॉल लाता है अभी हमने बढ़ता है आपको original equipment manufacturer जो सब्सक्राइब है वो पहले से mobile और laptop में प्री इंस्टॉल लाते है निमने लिखित में से कौन सा freeware का उधाराना जो फिरी में यूज करने को मिले तो जो फिरी में यूज करने वाला यहाँ पे है करना पड़ता है मार्केट से लाइसेंस की डालना पड़ता है अप्लिकेशन में तभी एक्टिवेट होता है वैसे इसको आप गलत तरीके से थर्ड पार्टी से डाउनलूट करके चलाते हैं लेकिन उसमें वाइरसेज वगेर आने के चांसे जराते हैं कौन सा सफ्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् सभी होते हैं storage cleaner software आते हैं वो सभी इसी के examper है utility software के next है यहाँ पे कि open source software का क्या मतलब है तो open source जो sorry open source जो software होते हैं वो software जिसका source code सोधित करने के लिए उपलब्ध है जिसके आप source code में source code में modification आप कर सकते हैं इसमें modification यानि बदलाव संभव होता है वो होते हैं open source software next यहाँ पे operating system का मुख्या उदेश क्या है operating system उनका जो मुख्या उदेश है वो hardware संसाधनों का प्रबंधन करना है करना है जो भी hardware resources है उनका प्रबंधन management देखना OS का काम है operating system का वर्क है नेक्स्ट यहाँ पे कि कौन सा system software का उदारन नहीं है सिस्टम software का उदारन यहाँ पे नहीं है तो देखें यहाँ पे जो windows OS है वो इसी का उदारन है Linux OS भी operating system है ओके यहाँ पे antivirus जो है utility software का उदारन है इसका correct answer यहाँ पे हो जाएगा MS word जो है यहाँ पे यह होता है application software इसलिए correct answer यह हो जाएगा ओके नेक्स्ट यहाँ पे देखते हैं कि वेब ब्राउजर का क्या कार्ज है वेब ब्राउजर क्या है तो यह इंटरनेट पे वेब ब्राउजिंग करने के लिए काम आता है वेब ब्राउजर एक्जामपल हमने बताया है कि रोम मोजैला फारफाइक्स और विक जो Microsoft एज वगरा है नेक्स्ट नमर्ट थाटिक वहस्ट किस software परकार में MS Excel और MS Word जैसे प्रोग्राम सामिल है तो यहाँ पर MS Excel MS Word यह application software है नेक्स्ट नहीं यहाँ पर वेब पेज़ डिजाइन करने के लिए किस परकार का software क्यों किया जाता है तो वेब पेज़ डिजाइन करने के लिए आपको जो होते हैं वेब विकास software यानि वेब डेवलप्मेंट software युज किया जाता है वेब साइट डिजाइनिंग के लिए बनाने के लिए नेक्स्ट यहाँ पर कौन सा software कंप्यूटर के वाइरस से बचाने में मदद करता है तो यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा एंटीवारस software वैसे जो एंटीवारस software है वो उटिलीटी एक्जांपल है अगर एंटीवारस software ना रह snail अपिस्ट है करेक्ट आंसर अभी यह दीःऑगा किस परकार का software अकθर हाड़वेर के साथ बंडल किया जाता है तो इससे लितर दो कॉशन से पहले भी आया है इसी सेट में तो OEM सफ्ट्वेर होगा और इजनल एक्यूप्मेंट मनुफेक्चिरर वो सफ्ट्वेर जो कंपनी निर्माता दोरा पहले से ही प्री इंस्टॉल लाते हैं डिवाइजेस में उसे बोलते हैं OEM सफ्ट्वेर 35th question है कि निमन में से कौन सा अस्प्रेट सीट सौप्ट्वेर का उदारन है तो यहाँ पर MS Excel जो है अस्प्रेट सीट जो है उसका एक्जामपल है सौप्ट्वेर का एडवेर का उदेश से क्या है एडवेर का क्या परपस है तो विगापन को परदर्शित करना यहाँ पर इसक ने बताया आपको वैसे सौप्ट्वेर जो सुरू में तो फ्री होते हैं लेकिन बाद में उसको पेड़ कर दिया जाता है तो उससे बोलते हैं सेर्वेर तो वीन आरर ऐसी इसी टाइब का है इसमें दो तरह क्या आते हैं एक फ्री वर्जन होता है बहुत काम फैसिलिटीज मिलता है और paid version में कुछ इस्टा facilities मिलता है यह होते हैं shareware का example question number 38 है कि इनमें से कौन सा software का परकार सीमित परिक्षण अवधी के साथ परदान किया जाता है यानि limited trial के लिए दिया जाता है इसका जो correct answer होगा option number B होगा shareware होगा देखे freeware तो lifetime आपको free होता है OEM software पहले से company दिर्मता द्वारा दिया जाता है और retail software जो है पहले सुरू से ही paid होता है यह ग्रहां को बेचा जाता है आमजनता को जो correct answer होगा option number B shareware होगा वही shareware जिसको शुरू में free रखा जाता है और बाद में paid कर दिया जाता है उसी के बारे में बोल रहा है next question है कि file को compress करने के लिए नहीं संपिडित करने के लिए छोटा बनाने के लिए size को छोटा करने के लिए कौन सा software उप्योग किया जाता है इसका correct answer होगा option number C win RR next और इस set का last question है कि freeware और shareware में मुख्य अंतर क्या है इसका correct answer option number A होगा freeware हमेशा के लिए मुख्योथ होता है लेकिन shareware को भुकतान क्या हो सकता पड़ सकती है यह हो सकती है तो यह यहाँ पे total 40 question हमने बताया आपको इस chapter से related जो भी question बन सकता था हमने बनाया और सभी के सभी question जो है important हमने लिया है और जो अभी trend चल रहा है अभी computer के questions का उन सभी trend पे अधारित है और BSPSL में इससे related बहुत सारे question पुछे गया है एक ही chapter से तो वीडियो अच्छा लगा होगो तो लाइक कर सकते हैं और अपने दोस्तों के साथ इसे share कर सकते हैं Thank you so much